विधानसभा में आज का सत्र भी हंगामेदार रहा। ध्यानाकर्षण के दौरान कोरबा जिले में सड़क निर्माण में भू अर्जन से प्रभावित किसानों पर अपराध पंजीबद्ध किए जाने का मामला गूंजा। आदिवासी किसान की आत्महत्या का मामला और अमानक दवा खरीदी का मुद्दा भी ध्यानाकर्षण के दौरान उठाया गया। विपक्ष ने सदन में मजदूरों के हित में जमा पाँच सौ इकसठ करोड़ रुपए खर्च नहीं कर पाने पर सरकार को घेरा। मंत्री के जवाब से असंतुष्ट होकर विपक्ष ने वॉकआउट किया। जगदलपुर में प्रधानमंत्री आवास का मुद्दा भी गरमाया। विपक्ष ने इसे लेकर नारेबाजी की। विपक्ष के सवालों का जवाब देते हुए सत्ता पक्ष ने कहा कि जो पात्र होंगे उनको आवास दिया जाएगा। इस पर विपक्ष ने समय सीमा की जानकारी मांगी। शून्यकाल में विधायक छन्नी साहू ने अपने साथ हुई घटना को सदन में उठाया। उन्होंने सुरक्षा छोड़ने और बिना सुरक्षा के घूमने के मसले पर सदन का ध्यान खींचा। जोगी कांग्रेस के विधायक प्रमोद शर्मा ने भी पुलिस प्रताड़ना की शिकायत की। उन्होंने कहा कि जब सत्ता पक्ष के विधायक परेशान हैं तो हमारी स्थिति का आकलन किया जा सकता है। प्रश्नकाल में बृजमोहन अग्रवाल ने पंजीकृत निर्माण श्रमिकों को सामग्री वितरण का मुद्दा उठाया। इस पर मंत्री शिव डहरिया ने जवाब देते हुए श्रमिकों को वितरित किए गए सामग्रियों के बारे में सदन को अवगत कराया। उन्होंने कहा कि इस योजना के सभी पात्र हितग्राहियों को कोविड काल में पूरा लाभ दिया गया। किसी भी हितग्राही को कोई परेशानी नहीं हुई है। विपक्ष ने नगरीय प्रशासन मंत्री से पूछा कि वर्ष 2019 से 2020 तक प्राइवेट कॉलोनाइजर का सीमांकन कब कब किया गया। इस पर मंत्री शिव डहरिया ने जवाब दिया कि रायगढ़ नगर निगम में वर्ष 2020 से 2022 तक प्राइवेट कॉलोनाइजर का सीमांकन किया गया है। उन्होंने कहा कि कॉलोनाइजर द्वारा शासकीय भूमि पर अवैध निर्माण नहीं किया गया है। कॉलोनियों में कॉलोनाइजर द्वारा ईडब्ल्यूएस के लिए प्रावधानित जमीन नियमानुसार आरक्षित की गई है। इसी के साथ विधानसभा में आज की कार्यवाही की समीक्षा यहीं समाप्त हुई। नमस्कार।